नमस्कार, मैं अमित सिंह और आप फिर से एक बार देख रहे हैं Express News. अभी हमारे साथ इस सर्द के मौसम में अ, हमारे साथ मौजूद हैं हमारे स्टूडियो में वरिष्ठ पत्रकार हेमचंद्र जी। हम उनसे बात करेंगे कि चुनाव का जो है अभी अभी जो है शांतिपूर्ण तरीके से चुनाव संपन्न हो चुका है, रिजल्ट आ गए हैं, सरकार अब बनने जा रही है और इस तरह पूरा जो एक चुनावी समीकरण था उस पर पूरा विश्लेषण कि क्या हुआ, कैसे हुआ और उस पर हम चर्चा करने जा रहे हैं आज। और हेमचंद्र जी, आपका स्वागत है सबसे पहले।
धन्यवाद।
ये जो पूरा चुनाव रहा आपके नज़रिए से, और ये उतार चढ़ाव बहुत देखने को मिले हमारे ज़िले में। सबसे पहले तो जिला प्रशासन के लिए बड़ी चुनौती हो जाती है जब चुनाव सर पे होता है, और शांतिपूर्ण ब्लडलेस चुनाव इस बार हुआ। हालांकि छीट-फूट घटनाएं हुई, छोटी-मोटी घटनाएं हुई, लेकिन एक शांतिपूर्ण इसको चुनाव कहा जा सकता है। तो इसको लेकर के आपके क्या विचार है कि चुनाव के बारे में?
सबसे पहले तो हम लोग अपने चैनल के माध्यम से जिला प्रशासन और आयोग को, चुनाव आयोग को बधाई देते हैं, देना भी चाहिए, क्योंकि लगातार उन, उन्होंने दो चुनाव अभी हाल में ही लोकसभा संपन्न कराया, वो भी शांतिपूर्ण ही रही है, और लगे हाथों फिर अभी विधानसभा के चुनाव, तो दो दो चुनाव को संपन्न कराना कठिनाई तो उनके लिए है ही, साधन सीमित होता है और बीच में उनको करना होता है, इसलिए हम लोग उनको अपने माध्यम से बधाई देते हैं। अब रही चुनाव की, तो मतगणना का कार्य चूँकि पूरा हो चुका है, संपन्न हो गया, हम लोग कल देर रात सब हम लोग सब सभी साथी वहीं थे। अब बात आई है सरकार गठन को लेकर के, वो प्रक्रिया भी अपने स्तर से रांची में, राजधानी में शुरू हो गई है। तोड़ जोड़ की बहुत संभावनाएं नहीं हैं, इसलिए कि जनता ने किसी न किसी रूप में एक स्पष्ट बहुमत दे दिया और इसकी चर्चा बनी हुई थी कि सरकार बदलनी है, एक हवा चली हुई थी चुनाव के पहले से, हम लोग आम चर्चा होती थी कि लोग बदलाव चाह रहे हैं ये, लेकिन ये अंदाज़ा किसी को नहीं था कि बदलाव किस टाइप का होगा। कई जोड़ तोड़ की बातें चलती थी कि हो सकता है जोड़ तोड़, लेकिन खैर जो हुआ स्पष्ट बहुमत दिया, जितना उनको चाहिए बयालीस का आंकड़ा वो उससे कहीं ज़्यादा उसको मिला है, इसलिए छोटी छोटी पार्टियों के लिए कोई संभावना फिलहाल बचती नहीं है, उसको लाभ हानि देखना नहीं है। अब
हम चलिए, वो तो अट्ठाईस को जो है सरकार की बनने की प्रक्रिया यहाँ पर से शुरू होगी। यहाँ हम तीन विधानसभा चुनाव हमारे सामने यहाँ पर संपन्न हुआ। तीनों विधानसभा चुनाव में सबसे जो ज़्यादा कॉन्टेस्ट रहा, जहाँ पर रचनात्मक क्या, क्या कह सकते हैं उसको, रोचक रहा, वो गोड्डा विधानसभा चुनाव देखने को मिला।
जी हाँ जी।
उतार चढ़ाव, और जहाँ समझ लीजिए कि अमित मंडल जी काफ़ी कम वोट से जीते और एक रोचक चुनाव यहाँ संपन्न हुआ। इस पूरे इस जो पूरा चुनाव हुआ उसको लेकर के आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, लोगों का अंदाज़ गोड्डा विधानसभा को लेकर के ये था कि पार्टी के अंदर, भाजपा पार्टी के अंदर भी जिस तरह की गतिविधि कुछ देखी गई थी आ, लगता था कि भीतरघात होगा, इसकी चर्चा भी थी। कुछ कैडरों का, भाजपा के कैडरों का जो एक्टिविटी रहा वर्तमान विधायक के को लेकर के, तो आशा थी कि कहीं ना कहीं कुछ त्रुटि होगी और हो सकता है कि परिणाम बदले भी। और इसको लेकर के परिणाम बदल भी रहा था। जब चुनाव देखे सुबह शुरू हुई थी तो वो जो आरजेडी के उम्मीदवार थे संजय प्रसाद यादव, वो लगातार बढ़त बनाए हुए थे और काफ़ी 19 राउंड तक एक बेहतर बढ़त में वो जा रहे थे। इस बीच लोगों में उत्साह जगी, उनके कैडरों ने जो है वो जुलूस निकालना शुरू कर दिया, सभी कैडर उत्साह में आ गए थे। लेकिन अचानक ये प्रक्रिया उन्नीसवीं राउंड के बाद धीरे धीरे जो है वो भाजपा का अमित मंडल जो कवर करना शुरू किए तो वो घटता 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 चला। इसकी आशा किसी को नहीं थी।
साढ़े बारह हज़ार का लीड, आप आप जब बात कर रहे हैं सोलह सत्रह राउंड तक साढ़े बारह हज़ार लीड चल रहे थे संजय यादव। उसके बाद अचानक से जो है रुझान का हवा अचानक से बदलता है और उसको कवर अप करने में करते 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 अचानक से अमित मंडल जो है वो चढ़ जाते हैं गिनती में। तो इसका कहने का मतलब साफ साफ है कि भाजपा की जो विसात है वो हर घर घर तक है और काफ़ी मजबूत है भाजपा अभी भी गोड्डा में। क्या कहना चाहेंगे, जबकि पूरे झारखंड का जो है एक परिदृश्य बदल गया, एक वातावरण बदला, एक रिजल्ट परिणाम बदले, लेकिन भाजपा अभी भी सुरक्षित गोड्डा में।
बिल्कुल सुरक्षित है। दूसरी बार चुनाव इन्होंने जीता है और ये चर्चा हमेशा एक बनी रहती थी कि यहाँ से लगातार दो बार कोई विधायक होता नहीं है। अमित मंडल जी ने भी कहा कि हमारे दादाजी भी दो बार हुए थे, बड़ा बड़ी अच्छी बात है कि वो तो वो दौर कुछ और था, नाइन्टीज़ के पहले का वो एक अलग दौर था। आज के हालात में दोहराना बहुत मुश्किल चीज़ है। लेकिन इसके बावजूद देखिए कि भाजपा वाकई सफलता यहाँ मिली, लेकिन अगर वोट का प्रतिशत देखेंगे तो जो विधानसभा में पिछली बार अमित मंडल को मत मिला उसमें बहुत ज़्यादा उन्होंने कोई भाजपा ने या संगठन ने जोड़ नहीं पाया। हालांकि संगठन मजबूत है, उसके काम करने का सलीका बहुत सिस्टमेटिक होता है अन्य दलों के बजाबते, एक नियम है, दायरा है, बहुत उसके अंदर रह के काम करते हैं। लेकिन आप देखिए वोट का प्रतिशत उन्होंने नहीं बढ़ा पाया। वहीं अगर विपक्ष उनको जितना मिला था वो वहाँ तक सीमित रह गए, ठीक है, उन्होंने उसको बचा लिया, सीट भी बच गई। लेकिन अगर जो विपक्ष में लड़ रहे थे, आरजेडी के उम्मीदवार थे, आप उनका अगर अंतराल को देखिएगा, उनके गेन करने का पावर को देखिएगा, लोगों का रुझान देखिएगा, तो अगर वो पचास हज़ार के आसपास 2000 ये उपचुनाव में जब थे वो तो पचास हज़ार के आसपास था, और इस बार उनका मत जो है वो एट्टी प्लस हो गया, तो उन्होंने बत्तीस तैंतीस हज़ार मत को जो है गेन किया है। और एक बहुत बड़ा, आप चुनाव हारना एक अलग मुद्दा है, पर आप देख लीजिए कि थोड़े थोड़े मतों को हम जोड़ते हैं, बड़ी संगठन है भाजपा, उसके बाद अगर वो चाहता तो मतों की संख्या बढ़ा सकता था, हो सकता है दस हज़ार का और बढ़ हो जाता, लाख में हो जाते, लेकिन वो ना हो करके वो स्थिर हो गया। और राजद ने बत्तीस तैंतीस हज़ार मतों का जो है बढ़त ले ली। चुनाव हार गए, वो अलग मामला, लेकिन कहीं ना कहीं बदलाव की बात थी और तभी शायद दूसरी ओर भी वोटों का जो है सरप्लस हुआ और एक तरफ जो है स्थिर हो गया है।
यहाँ पर हम बात करते हैं महागामा में एक बड़ा बदलाव हुआ है और जो अभी वर्तमान में जिसने जीता है इस चुनाव को, दीपिका पांडे सिंह कांग्रेस की जो है पार्टी प्रत्याशी थी, आ, उनका भी जो है राजनीतिक जो है जो बैकग्राउंड है वो काफ़ी मजबूत रहा है। उनके ससुर जो है वो भी विधायक रहे हैं अपने समय में, तो कहीं ना कहीं उनको क्या लगता है कि उनके बैकग्राउंड का उन्हें लाभ मिला, प्राप्त हुआ, या फिर उसके उनके पीछे उनकी मेहनत थी, या फिर क्या ऐसा चूक हुआ जो भाजपा महागामा विधानसभा जो है यहाँ से लूज कर रही है?
जी बिल्कुल। देखिए, वहाँ महगामा विधानसभा का अगर हम लोग विश्लेषण करेंगे या उसको देखने की कोशिश करेंगे अब, तो ये बात साफ है कि दीपिका पांडे जी का जो फैमिली बैकग्राउंड है वो बिल्कुल पॉलिटिकल रहा है, लेकिन सिर्फ पॉलिटिकल पे आप कहेंगे लाभ ऐसा नहीं है। उनको मिला चूँकि उनकी माँ भी कांग्रेस की नेत्री रही हैं बिहार में, उनके ससुर साहब भी जो जिस फैमिली से वो जुड़ी हैं, और अवध बिहारी सिंह वो भी मिनिस्टर रहे हैं कांग्रेस में और बड़े प्रबुद्ध नेता माने जाते रहे, क्षेत्र में एक अच्छी पकड़ रही। लेकिन ये चुनाव उसकी उसका उसका नॉलेज उनको ज़रूर मिला, लेकिन ये सच्चाई है कि ये जो स्ट्रगल है, ये जो स्ट्रगल हुआ है, ये जो चुनाव जीती है कांग्रेस वहाँ पे, वो पार्टी का जो आधार रहा है वो उस पर नहीं डिपेंड है। पार्टी तो बड़ी है, वो जानते हैं कि पार्टी स्तर पे एक बात होती है। सच्चाई ये है कि दीपिका सिंह ने जो मेहनत की है, हम लोगों ने देखा है कि आज कुछ वर्षों में उन्होंने डोर टू डोर कैंपेन, एक व्यवहारिकता,
लगभग लगभग दस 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 वर्षों से वो जो है जनता के बीच जाके संपर्क कर रही है।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वो हम लोग उसी पे बात कर रहे थे कि उनका इस दौरान सालों जो मेहनत करने का एक तरीका रहा, लोगों से मिलना, एक व्यवहारिकता जी, वो बहुत काम आई उनको। और शायद वो अशोक कुमार जैसे लोगों को, दूसरी तरफ क्या था कि जो भाजपा के उम्मीदवार थे, चूँकि वो लगातार जीत रहे थे और लोगों से कहीं ना कहीं वो कटते जा रहे थे।
नहीं देखिए, देख
उनके व्यवहार में एक चीज़ें तो आई है कि उनका जो रवैया रहा है आम लोगों के साथ, ठीक है, उनको लगा कि संगठन है, मोदी जी है, हमको छोड़कर लोग जाएंगे कहाँ, तो वो एक आराम निगाह में अपने चलते रहे। और दूसरी तरफ ये मजबूती कर से लड़ते रहे।
ऐसा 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 मतलब अब भाजपा भाजपा के लोग या भाजपा के समर्थक ऐसे स्वर में बात करना करने लगे थे लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद कि अगर भाजपा से किसी को भी सीट मिल जाए तो वो आराम से इस महागामा हो या गोड्डा हो वहाँ सीट निकाल सकती है। लेकिन इस मिथ्या को इस बार जनता ने तोड़ा है और जो है बताया है कि जनता अपना मूड बदल सकती है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
और हम बात करें कि वहाँ पर जो है महागामा में मुसलमान वोटरों का जो योगदान रहा और ओवैसी ओवैसी जी की पार्टी भी वहाँ पर जो है उम्मीदवार के रूप उम्मीदवार दी थी अब ओवैसी जी ने लेकिन वो भी असर नहीं कर पाई। ऐसा क्या लगता है कि क्या ऐसा हुआ होगा कि आ, मुसलमान की जो है जो शुभचिंतक पार्टी ओवैसी मानी जाती है ओवैसी साहब की जो पार्टी होती है और उन्होंने उनके आने से भी यहाँ पर वो आए भी यहाँ पर कैंपेनिंग भी उसके बाद भी मुसलमान वोटरों को तोड़ नहीं पाए।
देखिए, ऐसा है कि हम लोग अपने ही चैनल पर एक दिन इस पर भी चर्चा किए थे महगामा को लेकर और ओवैसी साहब को लेकर। उस दिन भी हम लोगों ने कहा था कि ओवैसी वाकई एक अच्छे वक्ता हैं, लोग उनके वोटर्स उनको सुनने जाते हैं, लेकिन वो वोटर नहीं होते हैं, भीड़ जाती है। एक अच्छा वक्ता को हम आप सभी सोचते हैं कि चलो देखें भाई इनका क्या है, राष्ट्रीय स्तर पर आज ओवैसी साहब अपना एक जगह बना चुके हैं, मुकाम बना चुके हैं, सांसद हैं। बावजूद इसके अगर मुस्लिम वोटरों की बात कही जाए तो कोई भी उम्मीदवार तो सबसे पहले वोट बैंक देख करके देता है। ओवैसी साहब ने भी यही सोचा होगा कि महगामा क्षेत्र में भी अल्पसंख्यक वोटरों की संख्या काफ़ी है और यही वजह है कि उन्होंने उम्मीदवार दिया। दूसरी चीज़ क्या रही कि मुसलमानों में या अल्पसंख्यक समाज में अब इतनी जागरूकता तो है, वो वोटिंग मामले में शुरू से देखिएगा कि अगर किसी भी पैटर्न को देखें तो वो बहुत आगे। तो हमारा ये कहना था कि उन्होंने जो वोट किया है वो ओवैसी के भाषण को तो सुना उन्होंने, लेकिन उन्होंने वोट ये वहाँ किया जहाँ उनसे लगा कि शायद भाजपा को ये हरा सकता है और इस पार्टी को देने से ही हम आगे जा सकते हैं। तो उन्होंने कांग्रेस के उम्मीदवार को देखा, महागठबंधन के उम्मीदवार को देखा और उन्होंने पोल कर दिया।
यानी कुल मिलाकर कुल मिलाकर अब ये कहा जा सकता है कि अब जनता जो है जागरूक हो चुकी है समझदार हो चुकी है और सोच समझकर अपना मत का प्रयोग कर रही है।
बिल्कुल बिल्कुल, जनता तो जागरूक है ही।
तो यहाँ देखिए बदलाव महगामा में हुआ गोड्डा में बदलाव नहीं हुआ पुनः वही रिजल्ट हुआ। और हम बात करें अगर पोड़ैया हाट की तो यहाँ तो एक मतलब कि एक रिकॉर्ड समझिए कि प्रदीप यादव जी ने बनाया है पांचवी बार विधायक रहे हैं।
जी।
पहले वो जब भाजपा पार्टी में थे उस पार्टी से भाजपा से जीता करते थे। उसके बाद जब अपनी पार्टी बदली उसके बाद भी लगातार उसके उस अब झाविमो से तीन बार अब तक विधायक रहे। तो वहाँ का क्या समीकरण था? और जबकि आप जबकि सोशल मीडिया पर भी वीडियोस वायरल हो रहे थे यहाँ खुद सांसद महोदय जो है यहाँ पर आके कैंपेनिंग कर रहे थे पोड़ैया हाट पर उनका विशेष ध्यान था क्योंकि वो तीनों तीनों विधानसभा में उनके प्रत्याशी थे भाजपा के लेकिन पोड़ैया हाट पर खासा ध्यान था उनका। और यहाँ पर यहाँ पर इस पूरे जो पूरा जो मामला है उस पर आप क्या कहेंगे?
जी बिल्कुल, ये चीज़ रही। देखिए, पोड़ैया हाट में भी एक जो बात आई चुनाव के पहले दो ग्रुप बना। सबसे पहले एक ग्रुप बना ये कि प्रदीप जी को वहाँ से हराना है और दूसरा ग्रुप था कि किसी तरह अपनी प्रतिष्ठा को बचानी है, सीट को बचाना है। चुनाव भले ही भाजपा ने उम्मीदवार वहाँ उतारा हो, लेकिन आप देखेंगे कि जब भी चुनाव की घोषणा हुई तो बस ये ही मुद्दा तैरता रहा है कि प्रदीप यादव को हराना है और सांसद एक ग्रुप वहाँ सांसद जी का काम कर रहा था। सांसद जी कई कोशिश की कि शायद इस बार जो है उन्होंने बयान भी दिया कि संथाल परगना से जो है कई बड़े कद्दावर नेता इस बार सफाया हो जाएगा। उनकी मंशा तो थी, उन्होंने कोशिश भी किया क्षेत्र में, लेकिन प्रदीप जी के साथ क्या है कि वो पाँच बार यूँ ही मंत्री या विधायक वहाँ से नहीं रहे, उन्होंने एक कैडर बेस खड़ा किया है, लोगों से इतना संपर्क है कि आप उनके क्षेत्र में, हम लोगों ने भी कई रिपोर्टिंग में देखा, आप भी थे, कि जब भी हम लोग जाते रहे तो वहाँ पर ये मिलता रहा कि उन्होंने नाम से वो कैडर को जानता है, प्रत्येक व्यक्ति को नाम से एक जुड़ाव, मतलब उनका जो एक रिलेशन है वो नेता वाला नहीं, वो जो बराबर बोलते भी हैं कि हम नेता नहीं बेटा है आप लोगों का, तो वो वो चीज़ देखिए कि कई कार्यक्रम, तो वो निजी रिलेशन था। पॉलिटिकल बेस वोट भाजपा अपने हिसाब से जो है वो जातिगत समीकरण के हिसाब से उन्होंने उम्मीदवार उतारा, लेकिन प्रदीप जी के सामने वो उम्मीदवार कुछ था नहीं हुआ वैसा, ठीक है, भाजपा जैसी चीज़ें बड़ी चीज़ें उनके साथ जुड़ी हुई थी, पार्टी संगठन था, और शायद इसलिए लोगों को लग भी रहा था कि प्रदीप जी से सकना वहाँ पे मुश्किल है, चुनाव के पहले ही ये चीज़ सामने आ गई थी। बाकी चीज़ें जो रहा कि इस बार प्रदीप जी ने किसी भी चुनाव के दौरान इतनी मेहनत उन्हें नहीं करनी पड़ी, उन्हें भी लग रहा था कि किसी न किसी सूरत में हमारे विपक्षी लगे हुए हैं कि मुझे इससे हाथ धोना पड़ेगा, तो शायद इन्होंने वो डबल ताकत लगाई और वक्त दिया, और उसका नतीजा सामने है कि तीनों विधानसभा सीटों में से वो सबसे ज़्यादा साढ़े तेरह हज़ार के आसपास से उन्होंने लीड लिया और जीता। और जीत के बाद उन्होंने कल कहा भी था, Express News से भी कहा और सब मीडिया से भी कहा कि मैं जैसे बेटा की तरह आपने चाहा है काम कर रहा, मैं फिर आपके दरवाजे पर हमेशा खड़ा रहूँ।
अब अब हम बात अब हम बात करते हैं, चलिए यहाँ पर तीनों विधानसभा की बात हो गई। अब हम बात करते हैं कि सरकार बनने जा रही है, सरकार में अब मंत्री मंत्रिमंडल का बंटवारा होगा और कुल बारह जो है मंत्री मंत्रिमंडल के सीट होते हैं और वो पद होते हैं, तो क्या लगता है?
जी।
और बहुमत में है, जैसा कि आपने पहले भी कहा कि एक खासा जो है महागठबंधन एक अपने आप में एक मजबूत जो है उभरी है, प्रत्याशी के और जीते हैं उनके काफ़ी नंबर उनका स्ट्रांग है।
जी जी। जी नंबर गेम।
हाँ, तो तो इसमें जैसे कि आप अभी जेवीएम है, तीन सीट जेवीएम जीती है, तो क्या लगता है कि प्रदीप यादव, बाबूलाल मरांडी, बंधु तिर्की, ये इनका क्या रोल रहेगा सरकार को बनाने में?
देखिए, इस बार सरकार जो बन रही है उसको बाहर से छोटे दलों की ज़रूरत नहीं है। ये स्थिति आ रही थी जब काउंटिंग चल रहा था तो कुछ अलग-अलग बयान आए लोगों का कि ये इस नेता से मिल रहे, इस नेता, लेकिन जब रिजल्ट आ गया तो वहाँ पे स्पष्ट आ गया कि जितनी सीटें चाहिए महागठबंधन को, उसमें कांग्रेस है, आरजेडी है, जेएमएम है। जेएमएम ने तो बहुत ही अच्छी और जगह पाई है जो पहले था उससे भी अधिक। लोग आशा करते थे कि तो जेएमएम हो सकता है उन्नीस बीस हो, लेकिन कांग्रेस को में भी काफ़ी आई, नौ के जगह जो है सो सोलह के चक्कर लगे हैं।
आरजेडी नील थी वो एक पे आई। तो इस तरह से इतनी सीटें उनके पास उपलब्ध है कि उनको किसी की ज़रूरत नहीं है। अब रहा कि लोग अपने मन से समर्थन देना तो बाबूलाल जी का कल देख लिए हम लोग कि जब मतदान गिनती चल ही रही थी मत, मतदान प्रक्रिया, उस वक्त उन्होंने बयान एक अटपटा सा बयान दे दिया कि हमको भाजपा से जो है कोई ये नहीं है हम लोग अगर तो वो जो पैराग्राफ था वो नापने में मुश्किल हो गई, थर्मामीटर उनका काम नहीं किया। क्योंकि जब मतदान की मतगणना की प्रक्रिया चल रही है और वैसे वक्त में बयान उन्होंने दिया तो उन्होंने एक आकलन किया होगा, हो सकता है कि भाजपा की आ जाए या सरकार बने तो शायद मेरी ज़रूरत पड़ जाए, लेकिन जस्ट उल्टा हो गया। लेकिन प्रदीप जी ने रात में जब प्रमाण पत्र वो ले रहे थे तो उन्होंने स्पष्ट कहा कि चूँकि वर्तमान भाजपा सरकार ने कुछ नियम ऐसे बनाए जो समाज के लिए बड़ा घातक रहा है या गड़बड़ रही है, तो अब हेमंत जी चूँकि सीएम बनने जा रहे हैं तो नई सरकार को हम समर्थन देंगे कि वो इन सब मामलों को जरा गौर फरमाए, यानी इनका किसी न किसी रूप से वर्तमान सरकार के साथ होने की बात है। रही मंत्रिमंडल की बात, तो चूँकि मंत्रिमंडल एक दौर में था कि जब कोई सीमा नहीं होती थी और लोग अपने तरीके से मंत्रिमंडल का विस्तार कर लिया करते थे, उसमें होता था कि जिस जिस दल के हैं सारे लोगों को जोड़ो लो, कोई लिमिटेशन नहीं। अब चूँकि लिमिटेशन है तो इस लिमिटेशन में आप लिमिट लोगों को आप जोड़ पाएंगे। आपने कहा कि मुख्यमंत्री समेत बारह की जरूरत है, तो अब जो बचे इसमें सबसे बड़ी पार्टी जेवीएम है, स्वाभाविक है कि उनके मंत्रिमंडल में उनकी संख्या, सॉरी जेएमएम की, तो हेमंत सोरेन के लोगों की वो उसमें ज़्यादा होगी, जीते भी ज़्यादा हैं।
जेएमएम जेएम जेएम
उसके बाद कांग्रेस का क्या नंबर है तो फिर कांग्रेस में बटेगा। आरजेडी का चूँकि एक ही उम्मीदवार है तो एक ही उम्मीदवार चूँकि एक मंत्री उनका बनाना तय है, तो इन तीनों को, हाँ, मंत्रिमंडल के विभागों में हो सकता है, विभाग में झमेला हो कि कौन सा कौन विभाग लेंगे, लेकिन मंत्रिमंडल की संख्या और मंत्रिमंडल को लेकर के इसमें कोई झमेला है नहीं, क्योंकि जो छोटी-छोटी पार्टियां हैं ये तो प्री, प्री, प्री अलायंस है, इनको, इनमें इन तीनों में कहीं कोई दिक्कत नहीं है, छोटी पार्टियों की ज़रूरत नहीं है और वैसे लोगों को लगता नहीं कि किसी को और कोई जगह मिल पाएगी।
वो भी वो भी महिला उम्मीदवार। सरयू सरयू राय का जो है रोल इस झारखंड विधानसभा चुनाव 2019 में बहुत ही अहम रहा है। सरयू राय ने एक अलग इतिहास रचा है जिसको पूरा जो भारत है ये इसको एक इतिहास के रूप में मानेगा। पार्टी से जब जगह नहीं मिला तो उन्होंने इंडिपेंडेंट निर्दलीय के रूप में उन्होंने चुनाव लड़ा और जीते भी और जीते भी उनके खिलाफ जो कि पूरे प्रदेश के मुखिया थे।
जी। जी जी जी।
और समझिए कि उनको सिर्फ सरकार सिर्फ सरकार मतलब बीजेपी को नहीं हराया, उनके मुखिया को हराया और समझिए बिल्कुल ये मानिए कि उन्हें जो है बाहर ही कर दिया, बिल्कुल मतलब मैच से बिल्कुल बाहर कर दिया। सरयू राय का क्या रोल रहेगा पूरे इस मंत्रिमंडल में या फिर इस सरकार के गठन में? क्या हेमंत सोरेन जी या फिर महागठबंधन उनको तरजीह देने जा रही हैं? क्या आपके
देखिए, सरयू राय जी एक मिसाल पेश किया है सरयू राय जी ने, एक मिसाल पेश किया है। झारखंड राज्य के ही बात नहीं है, देश में इनसे सीखने की चीज़ है कि देखिए इन्होंने किस तरह से सरकार में रह के ईमानदारी के साथ जो भी सरकार की गलत नीतियाँ थी वो बराबर बोलते रहे। आप ऐसा नहीं कर सकते। आज तो छोटे छोटे पद को पाने के लिए लोग जो है सरकार में शामिल होते हैं और सरकार की गुणगान करते हैं, उसकी माने अच्छाइयों को ही गिनाने में रहते हैं, उसकी कमी को कभी नहीं। इन्होंने शुरू से अपने डिपार्टमेंट की बात हो या किसी भी विभाग का, उन्होंने सरकार को चेताया, संभलो वरना जाओगे, और वो हुआ। उन्हों उन, अगर उनकी हिदायत को मान ली जाती, रघुवर सरकार मान रही होती, तो आज ये हालात सरकार को देखना नहीं पड़ता, खासकर रघुवर जी को भी। और जहाँ तक उनकी एनर्जी की बात करें तो आप सोचिए कि वो अपनी सीट छोड़ करके जहाँ से वो जीते थे और उन्होंने अपना दाव पे लगा दिया अपना कैरियर कि मैं हारूँ तो हारूँ लेकिन इसको सबक सिखा के रहूँगा, और उन्होंने कर दिखाया।
अपने करियर को।
तो कितने नेताओं में इतनी मादा है कि इस तरह से वो अपना सीट एक दिन तो पद छोड़ना नहीं चाहते।
और सबसे बड़ी बात कि अ, अ, अपने अपना चुनाव प्रचार से समय निकाल करके वो गोड्डा विधानसभा में भी आए, महागठबंधन के पार्टियों के लिए वो भी वोट अपील की, लोगों से मिले।
पूरी राजनीति दाव पे लगा दी उन्होंने।
सबसे बड़ी बात है कि उनके उनके पास भी एक नया क्षेत्र था, एक नई चुनौती थी, फिर भी उन्होंने समय निकाल करके यहाँ आए। एक ये एक बड़ा एक बड़े राजनीति राजनीतिक ही ऐसा कर सकते हैं।
देखिए अभी आपने कहा ना कि हेमंत जी को क्या, मैं तो ये कहूँगा कि सरकार कोई भी बने, अगर राज्य में दो तीन नेताओं की गिनती करें हम लोग जिन्हें संसदीय प्रणाली कार्य प्रणाली की जानकारी है, तो उसमें सरयू राय पहले नंबर पे होंगे। तो सरकार किसी की भी हो, इनका हमेशा सहयोग लेना चाहिए, इनसे सीखना पड़ेगा। नेता कोई भी हो जाए, चीफ मिनिस्टर बनना, मिनिस्टर बनना बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन आपको संसदीय कार्य प्रणाली, नियम कानून की जानकारी इनसे सीख लेना चाहिए। आप समझिए ना कि ये इतने जानकार, इतने बड़े लीडर हैं कि इनसे सीख लें और सरकार चलाए, इनके सहयोग की ज़रूरत पड़ेगी। मंत्रिमंडल की जहाँ तक बात है तो सरकार की अपनी बात है और शायद ये नेताजी भी जाना उसमें नहीं चाहें। सरयू राय भी मंत्रिमंडल में शामिल होने के लिए इच्छुक नहीं है। इन्होंने वो सारा पद, वो चीज़ देख लिया अपने जीवन काल में, लेकिन इनका सरकार बना रहे हैं हेमंत जी, बिल्कुल सरकार इनका सहयोग ले, इनके अनुभवों का सहयोग ले, तो मुझे लगता है कि राज्य को आगे ले जाने में और बेहतर कामयाबी होगी।
बिल्कुल, यानी कि महागठबंधन की सरकार बननी तय है और छोटे जो दल हैं जिन्होंने महागठबंधन के धर्म का पालन नहीं किया, उनसे बाहर निकलकर जो हिमाकत की या फिर जो कहें कि हिम्मत दिखाई और चुनाव लड़ा, तो उन्हें खास जो है इस इस बार जो है उन्हें कुछ खास लाभ मिलने नहीं जा रहा है।
देखिए अमित जी, ये तो इधर की बात हो गई। सबसे बड़ी बात है कि सरकार तो चुन ली गई, लोगों ने बड़े विश्वास से चुना, और जो चुना उसके पीछे किसी न किसी, एक तो सरकार के नाकामी होती, जो वर्तमान सरकार चल रही थी उसकी नाकामी को लोगों ने देखा। दूसरी है कि जो नए दल या जो लोग मैनिफेस्टो लेके आते हैं, अब अब जो हेमंत सोरेन का जो मैनिफेस्टो है या महागठबंधन का महागठबंधन का कह लें, उसमें कई ऐसे मुद्दे हैं जिसके लिए हेमंत सोरेन कितने कामयाब होंगे और ऐसे ऐसे मुद्दे हैं, बेरोजगारी की बात पर उन्होंने की, आंगनवाड़ी पे है, पारा टीचर का मामला है, महिलाओं को लेकर के कहा है कि हम स्थानीय नीति का मामला है, आप नौकरियों में कहा है कि राज्य स्तरीय जी उसमें हम वो देंगे।
ये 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 स्थानीय स्थानीय नीति की बात है। नौ नौकरी नौकरी में पचहत्तर प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण की बात है।
ये जो फॉर्म फिलअप करते हैं बच्चे, जो एग्ज़ाम देने जाते हैं, वो हज़ार हज़ार रुपए के जो फॉर्म भरे जाते हैं, तो उस एवज में उन्होंने कहा है कि मैं सौ रुपये दूंगा, आपको बेरोजगारी भत्ता देंगे।
बेरोजगारी भत्ता देने की बात कही है।
तो कई ऐसे मुद्दे हैं जो मैनिफेस्टो में तो कर दिया है, हम लोग आशा ही कर सकते हैं कि उस पर कुछ उतने खरे उतरे तो हम लोगों का भी बेहतर है। बाहरी का मुद्दा है, भूमि का अधिग्रहण का मामला है, अभी तक तो जेएमएम पार्टियां या जो पार्टी है,
एक उनके मैनिफेस्टो में मैंने मैंने चीज़ें देखी कि उसमें था कि अगर पाँच साल आपने किसी की ज़मीन ली है, अगर पाँच साल आप उसे यूज़ में नहीं ले रहे हैं तो ये रैयतों को दे दिया जाएगा वापस से। तो ये जो मतलब उनके मैनिफेस्टो में है, ये कहाँ तक सफल होगा और भविष्य में जो है उसमें विवाद भी उपजने की संभावना?
बिल्कुल इस पे विवाद होगा। विवाद ये होगा कि जब भी कोई बड़ी कंपनी आती है तो उसका जो टेन्योर होता है, काम करने का तरीका है, कई बार ऐसा होता है कि क्लियरेंस मिलते मिलते केंद्र से राज्य से होते होते या उसकी कुछ आर्थिक मजबूरी होती है, फाइनेंशियल होती है, तो वो काम शुरू नहीं कर पाता है। अगर ऐसा होता तो आज कोल इंडिया अपने यहाँ, उसमें शुरुआत में नियम था कि भाई जब कोयला आप निकाल चुके होंगे तो आप उसको उस भूमि को रिटर्न, आज तक हुआ क्या? ऐसा हुआ नहीं। तो जो जो कंपनियां आई हैं, या तो उन्होंने अधिग्रहण करके रखा है या उस पर लोन ले रखा है, उस आधार पे भूमि वो रिटर्न कैसे देंगे? भूमि विवाद तो सलटाना बड़ा मुश्किल। अब देखिए उन्होंने अगर कुछ कहा है तो कुछ उनकी योजना होगी, इस पर अभी बहुत कुछ कहा नहीं जा सकता है क्योंकि इनको अब समय देंगे। उन्होंने भी कहा है कि मैं दो साल में जो है, दो वर्षों में लाखों सीट जो बेरोजगारों का है वो हम भरेंगे। तो हम लोग एक आशा करते हैं कि आपने अच्छी चीज़ें लाई है, इसको आपके इस आधार को देख करके लोगों ने वोट भी किया है, क्योंकि इतनी बड़ी संख्या में और इतने बल पे हम आप आए हैं, स्पष्ट बहुमत में आप आए हैं, तो लोगों ने तो आपके मैनिफेस्टो पर भरोसा किया है। तो इनके लिए एक बड़ी चुनौती भी हुई, चुनौतीपूर्ण पद ये संभालने जा रहे हैं। और चूँकि पहले ये सीएम रह चुके हैं तो अपना इनका अपना अपना अनुभव भी रहा होगा। देखते हैं कि इनको कुछ समय तो मिलना ही है।
विकास के मुद्दों पर मतदान हुआ और बहुत सारे ऐसे मुद्दे थे झारखंड में कि उनको लेकर के कि बीजेपी आज जो है सीधे पक्ष से विपक्ष में जाकर के बैठ चुकी है।
जी बिल्कुल।
और जैसा कि हेमंत जी ने, हेमचंद्र जी ने बताया हमें कि ऐसे बहुत सारे मैनिफेस्टो में ऐसी बहुत सारी उल्लेख की गई चीज़ें हैं, उस पर जो है अब जो वर्तमान सरकार हेमंत सरकार बनने जा रही है वो कहाँ तक खरा उतर पाती है अपने सारे वादों पर, पब्लिक से किए गए वादों पर, ये तो आने वाला समय बताएगा। लेकिन फ़िलहाल यहाँ पर सरकार जो है झारखंड में बदल चुकी है और स्पष्ट बहुमत से, से जो है यहाँ पर सरकार बनने जा रही है और बीजेपी यहाँ पर पिछड़ चुकी। डबल इंजन की सरकार कही जाने वाली जो झारखंड प्रदेश है वो सिंगल सिंगल इंजन भी फ़िलहाल अब इसके कहना आ गई है।
अब तो सिंगल इंजन पे ही आ गई है, बिल्कुल सिंगल इंजन पे आ गई है। अब अभी तक दूसरों को जो हम लोग कहते रहते थे या सब लोगों के जुबान से सुनते थे कि भाई डबल इंजन डबल इंजन की सरकार, दोहरी विकास, वो हो नहीं पाया।
अगर
इंजन शायद काम नहीं किया, लेकिन अब सिंगल इंजन पे है। लेकिन एक चीज़ अंतराल होगी, क्योंकि अब केंद्र और राज्य में टकराव तो होगा, क्योंकि ये केंद्र का जो पोजीशनिंग रहता है कि जो उसके अधीन वाला राज्य होता है वो उसको कुछ ज़्यादा मदद देता है, या वो जो भी प्रपोजल जाता है राज्य से उस पर बड़ी तेज़ी से काम करता है।
जी बिल्कुल निश्चित है।
जो विपक्षी की पार्ट सरकार होती है या दूसरे दलों की सरकार होती है केंद्र से हट करके, तो वहाँ पे कई बड़ी प्रपोजल पे बड़ा धीमा गति से चलता है सरकार का।
देखिए देखिए झारखंड झारखंड में आपने भी देखा होगा जब स्टार प्रचारक आए, बहुत सारे स्टार प्रचारक आए, आदि योगी आदित्यनाथ आए और यहाँ पर निरहुआ आए, बहुत सारे बड़े बड़े नेता आए, तो सबने केंद्र के मुद्दों को अ, मतलब सामने ला करके वोट की अपील करी थी।
तो इस जी।
यहाँ पर स्थानीय मुद्दों को किसी ने बात नहीं की थी, कहीं ना कहीं कमी थी बहुत सारे यहाँ पर जो है विकास और आम जनों के बीच और सरकार के बीच बहुत बड़ी खाई बन गई थी, जो उसको पाट पाना मुश्किल था, जो आज परिणाम आप सबके सामने है।
जी बिल्कुल ये ये
और वो जो वो जो सपने दिखाए हैं इस गठबंधन के सरकार ने लोगों को, गठबंधन की जो यहाँ पर जो घटक दल के पार्टी हैं, हेमंत की सरकार है, जो जो सपने दिखाए हैं जनता को, इस उस जनता उस सपने के आस में अभी यहाँ पर महागठबंधन के सरकार को यहाँ पर तरजीह दी गई और उन्हें चुना है।
जी जी।
अब ये भविष्य ये निर्धारित करेगा, ये देखना ये जो बाद में दिलचस्प होगा कि जो अपने जो वादे हैं वो कहाँ तक हेमंत सरकार पूरी कर पाती है। तो हमारे साथ यूँ ही आप बने रहें, आप लोगों का आशीर्वाद हमारे चैनल को भी बहुत मिला है और यूँ ही हमारे साथ बने रहें और देखते रहें Express News. हम लगातार आपके बीच मुखातिब होते रहेंगे, यूँ ही हर मुद्दों के साथ हर मुद्दे परख और हर एक गतिविधि से आपको रूबरू कराते रहेंगे। एक बार सभी का हमारे चैनल की तरफ से सभी हमारे दर्शकों को शुभ रात्रि और सबा खैर, गुड नाइट।
शुभ रात्रि, सबा खैर, गुड नाइट।